दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Vivo के मोबाइल में Ads को बंद कैसे करते हैं। आपके पास एक Vivo का मोबाइल है, आपके मोबाइल के डिस्प्ले पर बार बार ऐड आ जाती है। आप ऐड को कट करते हैं, ऐड कट नहीं होती है, ऐड पर क्लिक हो जाता है, फिर प्ले स्टोर ओपन हो जाता है। तो अगर आप भी Vivo का फ़ोन यूज़ करते हैं और ऐड से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आपके Vivo के फ़ोन में Ads आना हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, आपको ऐप्स सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। यहाँ पर आप सी ऑल पर क्लिक करेंगे तो सभी ऐप दिखाई देगी। या हो सकता है आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट का ऑप्शन मिले, उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। आप देखेंगे मेरे मोबाइल की सभी ऐप दिखाई दे रही है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक ऐप को ढूंढना है। जाने अनजाने में गलती से आपके मोबाइल में आपसे एक ऐप डाउनलोड हो गई है और वही ऐप दोस्तों आपको बार बार ऐड दिखा रही है। ऐप दोस्तों आपको बाहर नहीं मिलेगी, यहां पर आप देखेंगे तो आपको ऐप दिखाई नहीं देगी। वो हिडन एक मालवेयर ऐप है जो छुप गई है आपके फोन में और जो आपको बार बार ऐड दिखा रही है, तो उसे आपको ढूंढकर डिलीट करना है। ठीक है, तो यहां पर आपको क्या करना है, एक ऐप आपको देखना है जिसका नाम भी नहीं है और लोगो भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये एक हिडन ऐप है, उसका नाम भी आपको यहां पर दिखाई नहीं देगा और लोगो भी दिखाई नहीं देगा। यहां पर आपको बहुत ही ध्यान से देखना होगा। तो यहां पर दोस्तों आप देखेंगे मेरे फोन में एक ऐप डाउनलोड हो गई है। आप देखेंगे यहां पर सिर्फ एमबी दिखाई दे रहा है, ऐप का लोगो दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि ये व्हाइट कलर का है। तो आपके फोन में भी दोस्तों आपको यही वाली ऐप ढूंढना है जिसका लोगो नहीं है और नाम भी नहीं है। लेकिन अगर आपको इस तरह से यहां पर ऐप दिखाई नहीं दे रही है तो आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, आपको इस सेटिंग को ओपन करना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डार्क थीम, आपको डार्क थीम को ऑन करना है। तो दोस्तों आपके मोबाइल का जो डिस्प्ले है वो ब्लैक हो जाएगा, डार्क थीम आपके मोबाइल पर अप्लाई हो जाएगी। ये सेटिंग दोस्तों आपको नोटिफिकेशन पैनल में भी मिलेगी। आप देखेंगे डार्क थीम, यहां से भी आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो आपको अपने मोबाइल में डार्क थीम को ऑन करना है। इसके बाद आपको यहां पर ऐप्स की सेटिंग में आना है। ऐप्स की सेटिंग में आने के बाद यहां पर आपको सी ऑल पर क्लिक करना है। तो यहां पर दोस्तों वो ऐप आपको मिल जाएगी, यहां पर आपको दिख जाएगी। जैसे कि यहां पर मेरे Vivo के फोन में व्हाइट लोगो है फिर भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो दोस्तों ये बहुत ही खतरनाक ऐप है। हो सकता है आपके Vivo के फोन में आपको यहां पर व्हाइट कलर का लोगो दिखाई दे, लेकिन मेरे फोन में व्हाइट कलर का लोगो दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ यहां पर एमबी दिखाई दे रहा है। आप देखेंगे यहां पर सात एमबी का ये ऐप है। तो आपको क्या करना है, इस ऐप को डिलीट करना है। इस पर आपको क्लिक करना है तो इस तरह से सेटिंग ओपन हो जाएगी। अब पहले आपको क्या करना है, यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैच, आपको इस पर क्लिक करना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है और आपको इसका पूरा के पूरा डेटा डिलीट कर देना है। यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करना है तो उसका डेटा डिलीट हो जाएगा। अब आपको यहाँ से बैक आना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अनइंस्टॉल पर क्लिक करना है। ये डिलीट का आइकॉन है, इस पर आपको क्लिक करना है और ओके पर क्लिक करना है तो ऐप डिलीट हो जाएगी। तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐप डिलीट हो गई, यहाँ पर ऐप दिखाई नहीं दे रही है। डार्क थीम को हम यहाँ पर ऑफ कर देते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐप दिखाई नहीं दे रही है। तो इस तरह से दोस्तों आपको इस ऐप को डिलीट कर देना है। अब ये ऐप दोस्तों आपके मोबाइल से डिलीट तो हो गई है, लेकिन आपने जाने अनजाने में गलती से इसे डाउनलोड कर लिया था तो ये आपके फाइल मैनेजर में भी होगा। तो आपको क्या करना है, इसे फाइल मैनेजर से भी डिलीट कर देना है। आपको फाइल मैनेजर को ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों आप आएंगे तो आपको नीचे में यहाँ पर ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद दोस्तों ऊपर में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इंस्टॉल फाइल्स APKs, आपको इस पर क्लिक करना है तो आपको ऐप दिखाई देगा। आप देखेंगे यहाँ पर भी लोगो दिखाई नहीं दे रहा है, व्हाइट कलर का लोगो है। आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, मूव टू ट्रैश पर क्लिक करना है, नीचे आपको यहाँ पर डिलीट बटन पर क्लिक कर देना है तो ऐप डिलीट हो जाएगा। ये ऐप डिलीट होने के बाद 99% दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। आपके Vivo के फोन में कोई भी ऐड आपको दिखाई नहीं देगी। अब मैं आपको एक और सेटिंग बता देता हूं। आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको साइट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग मिलेगी, आपको यहाँ पर नीचे आते जाना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट, आपको इस सेटिंग को ओपन करना है। ये ऑन है, इसे आपको ऑफ कर देना है। इसके बाद यहाँ से बैक आना है, नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ये वाली Ads की सेटिंग मिलेगी, ये सेटिंग को ओपन करना है और इसे भी यहाँ से ऑफ कर देना है। ये सारी सेटिंग करने के बाद दोस्तों एक बार आपको अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करना है, उसके बाद दोबारा से स्विच ऑन करना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके Vivo के फोन में आपको कोई भी ऐड दिखाई नहीं देगी, ऐड हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। आपके Vivo के फोन में ऐड बंद हुई या नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।